सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp पर सभी आप जानते ही हैं कि आप ग्रुप बना सकते हैं और ग्रुप्स के अंदर आप वॉइस नोट भेज सकते हैं। बट यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है वॉइस नोट्स भेजने का, voice chat भेजने का। अगर आप इस voice chat के ऑप्शन को हटाना चाहते हैं तो कैसे इस voice chat के ऑप्शन को अपने ग्रुप से हटा सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं, जिससे कि कोई भी आपके ग्रुप के अंदर voice chat नहीं भेज सकेगा या आप खुद भी नहीं भेज पाएंगे। तो इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है, क्योंकि ये ऑप्शन पहले यहाँ पर शो नहीं होता था, अभी यहाँ पर लोगों को शो होने लगा है, तो ये अपडेट होने के बाद हुआ है। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम, मतलब प्रॉब्लम तो नहीं है, अगर आप भी इस फीचर को हटाना चाहते हैं जो ये आपको वॉइस नोट का ऑप्शन मिल जाता था अपने ग्रुप में, तो इसको हटाने के लिए सिंपल से स्टेप्स को आप फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले गाइस, आपको ये फीचर कब मिलता है, जब आपने अपने whatsapp को अपडेट किया हो, ठीक है। अगर आपको whatsapp पर आपने अपडेट किया और अपडेट करने के बाद ये प्रॉब्लम आ गई है, मतलब आपको ये फीचर शो होने लगा है और आप नहीं चाहते कि आपको शो हो, तो उसके लिए आपको क्या करना है, किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आप सर्च करिए whatsapp ओल्ड वर्जन। ये लिखने के बाद आपके सामने वेबसाइट्स निकल कर आएंगी। किसी भी वेबसाइट्स को ओपन कर लीजिए। ये रही सबसे ऊपर जो लिंक है, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद बहुत सारे whatsapp यहाँ पर निकल कर आ चुके हैं। अब जो भी आपने अपडेट किया था, मतलब जब भी अपडेट किया था उससे पहले वाला वर्जन कोई भी आप इंस्टॉल कर लीजिए। देख सकते हैं, सपोज कर लीजिए आपने 20 तारीख को अपडेट किया था और उसके बाद जो है आप 17 तारीख वाला डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर 15 दिन पुराना कोई भी ले लीजिए। दिसंबर है तो नवंबर का कोई भी यहाँ पर वर्जन उठा लीजिए whatsapp का। ये है 20 नवंबर वाला, ये मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ यहाँ से। अगर मैं इसको इंस्टॉल करके यूज़ करूँगा तो आप देखेंगे ये जो ऑप्शन आता था ये मुझे शो नहीं होगा। बस यही काम आप कर सकते हैं, यही एक आ, सिंपल सा तरीका है इसका। अगर फिर भी ये कुछ परमानेंट तो नहीं है, क्योंकि आपको यहाँ पर परमानेंट सॉल्यूशन नहीं मिलता है इसको हटाने का। अगर आप इसको ओल्ड वर्जन को कर भी लेते हैं तो फिर कुछ दिन बाद इसको फिर से आपको अपडेट करना ही पड़ेगा। तो परमानेंट सॉल्यूशन तो नहीं है, बट जैसा भी है जो भी है मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, love you all.